नमस्कार दोस्तों आज हम इस विडियो में Vivo T3 Lite 5G vs Realme P15G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंध की बात करें तो T3 Lite में 6.44 इंच जब की P15G में 6.42 इंच की लेंध मिलती है जो की T3 Lite से कम है विद की बात करें तो T3 Lite में 2.98 इंच जब की P15G में 2.97 इंच की विद्थ मिलती है जो की सेंग जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो T3 Lite में 0.33 इंच जब की P15G में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है अब बात करते हैं weight की तो T3 light में 185 grams जबकि P15G में 188 grams का weight देखने को मिलता है जो की same जैसा ही है चलिए अब हम display की तुलना करते हैं display type की बात करें तो T3 light में LCD जबकि P15G में AMOLED की display मिलती है aspect ratio दोनों phone में same ही 20 ratio 9 मिलता है display size की बात करें तो T3 light में 6.56 inches जबकि P15G में 6.67 inches मिलती है display resolution T3 light में 720 x 1612 px HD+, और P15G में 1080 x 2400 px FHD+, मिलता है screen to body ratio T3 light में 84.01 जबकि P15G में 87.36 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI density की तो T3 light में 279 pixel प्रती इंच जबकि P15G में 395 pixel प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं display के अन्य features यानि विशेशता है की जो की mobile phone का महत्वपोन हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा features camera की दोस्तों सबसे पहले बात करें main camera की तो T3 light में 2 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखिर में depth camera देखने को मिलता है और P15G की बात करें तो इसमें भी हमें 2 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera और आखिर में mono camera देखने को मिलता है बात करें विडियो कैमरा की तो T3 Lite में 7 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और P15G की बात करें तो उसमें 11 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं अब बात करें फ्रंट कैमरा यानि की सेलफी कैमरा की तो T3 Lite में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की 3 different features मिलते है और P15G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते है आए अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे hardware में सबसे पहेले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते है GPU की बात करें तो T3 Lite में Mali G57MC2 जबकी P15G में Mali G68MC4 मिलता है चिपसेट की बात करें तो T3 Lite में Media Tech Dimensity 6300 और P15G में Media Tech Dimensity 7050 मिलता है बात करें RAM की तो T3 Lite में 2 option देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 6GB की RAM मिलती है जबकी P15G में 2 option देखने को मिलता है जिसमें 6GB, 8GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो T3 Lite में 128GB की storage मिलती है जबकी P15G में 2 विकल्ग देखने को मिलता है जिसमें 128GB, 256GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में up to 1TB है operating system दोनों phone में Android V14 देखने को मिलती है battery की बात करें तो दोनों phone में 5000mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते है colors की बात करें तो दोनों phone में same ही 2 colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो T3 light में 2 variant देखने को मिलते है जो की 4GB RAM 128GB storage के साथ 12,998 रूपीज 6GB RAM 128GB storage के साथ 11,499 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें P1 5G की तो उसमें 3 variant देखने को मिलते है जो की 6GB RAM 128GB storage के साथ 15,999 रूपीज 8GB RAM 128GB storage के साथ 16,999 रूपीज 8GB RAM 256GB storage के साथ 18,989 रूपीज में मिलते है दोस्तों अब बात करते हैं Prands and Cons यानि की फाइदे और नुकसान की तो Vivo T3 light 5G में 7 फाइदे और 8 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Realme P15G की तो उसमें 7,5 रूपीज और 7 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में P15G आगे है Main camera में दोनों phone सेम ही है Front selfie camera में दोनों phone सेम ही है Performance में P15G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे phone को भी देख लेते है पहले competitor phone की बात करें तो उसमें Nothing phone 2A 5G है दूसरा Realme 12 5G है तीसरा Samsung Galaxy M14 4G है और last competitor phone की बात करें तो उसमें Motorola Edge 50 Fusion 5G है और ये सारे phone की details आपको description में मिल जाएगी प्रेयर दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृप्याई से like, share और subscribe करना न भूले